जो है हिंदुस्तान के मुसलमान चंदा देने के लिए तैयार नहीं, इसलिए उसका काम नहीं हो पा रहा है। बताने की ज़रूरत नहीं, दुनिया हमको ऐसे पहचानती है।
सब जानता है कि यहाँ मुख्य मुद्दे ही रहे बाबरी मस्जिद के मोहम्मद इकबाल अंसारी हुए थे।
भाई हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं और अयोध्या आए हुए हैं, हमारे घर के इतना करीब था।
आपको निमंत्रण मिला कि नहीं मिला?
नहीं, अभी तो हमको हमको नहीं मिला।
हाँ।
कि हम भी कोई अयोध्या के हैं, अयोध्या नगरी के हैं, धर्म की नगरी के हैं, हमका हमको अब जो है अपनी पहचान की कोई बताने की ज़रूरत नहीं, दुनिया हमको ऐसे पहचानती है।
सब जानता है कि यहाँ मुख्य मुद्दे ही रहे बाबरी मस्जिद के मोहम्मद इकबाल अंसारी जी।
देखिए, ये अयोध्या धर्म की नगरी है और अयोध्या के जो ताल्लुकात हिंदू मुसलमानों में है, पहले भी रहा, आज भी बरकरार है।
हम्म।
तो अयोध्या में ना कोई भेदभाव है, ना कोई लोगों के दिमाग में कोई कोई चीज़ चल रहा है। यहाँ आपस में लो, लोगों के ताल्लुकात जो है सबके हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके अच्छे हैं, वो बना हुआ है, बना रह, बना रहेगा।
अभी मोदी जी का रोड शो यहाँ से गुजरा है, आप भी स्वागत करने के लिए वहाँ पर पहुँचे हुए थे।
भाई हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं और अयोध्या आए हुए हैं, हमारे घर के इतना करीब था कि जो है एक पचास मीटर की दूरी पे है, तो जो है आए हुए मेहमान का स्वागत करना ये हमारा धर्म है।
जी, अब तो राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है। अगर हम लोग मस्जिद की बात करें तो ज़मीन भी आवंटित है, लेकिन अभी तक उस पर एक ईंट भी नहीं रखा गया है। ये अभी तक ऐसा क्यों चल रहा है अभी तक?
देखिए, सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को ज़मीन मिली है, मस्जिद बनाना वो जो है काम वक्फ बोर्ड का है, हमारा काम नहीं है। अब
अच्छा, उसमें आपको सदस्य के तौर पर नहीं रखा गया है?
नहीं, हम लोग रहना भी नहीं चाहते और न उसमें हैं।
अच्छा, ऐसा क्यों?
ये ऐसा इसलिए है कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को ज़मीन मिली है, जो है वक्फ बोर्ड जब जी चाहे बनावे या ना बनावे, हिंदुस्तान के मुसलमानों को कोई इतराज़ नहीं, उनको ना कोई पूछता है।
जैसे आपने राम राम मंदिर का निर्माण तो करवा दिया, लेकिन मस्जिद भी है तो आप ही का फर्ज है कि आप भी मस्जिद का निर्माण करवाएं।
देखिए, फ़र्ज़ तो हमारा है, लेकिन सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के चेयरमैन जफर फारूकी हैं, उन्होंने अपना ट्रस्ट बना रखा है, अपने आदमी रखे हुए हैं। अब वहाँ चंदे की ज़रूरत है, तो हमारे जो है जो है हिंदुस्तान के मुसलमान चंदा देने के लिए तैयार नहीं, इसलिए उसका काम नहीं हो पा रहा है।
अच्छा, तो इसके पहले आप केस जब लड़ते रहे तो फिर कौन आपको सहायता प्रदान करता था?
मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड करती थी और हमारे मोहल्ले के लोग करते थे, हमारा समाज करता था।
अच्छा, चलिए, राम मंदिर जब निर्माण कार्य की जब डेट आई थी तो भी आपने जो है कि स्वागत किया था कि जो उच्चतम न्यायालय के जो आदेश हैं उसको भी आपने जो कहा था कि नहीं ठीक है, बनने दी जाए जाए राम मंदिर को।
देखिए, हमारे पिताजी ने 2000 जो है दस का ही फैसला आया था, जब हाई कोर्ट का फैसला रहा तभी उसको मान लिए थे, लेकिन निर्मोही अखाड़ा नहीं माना था, वो सुप्रीम कोर्ट चला गया था।
हाँ जी।
2019 का जो है फैसला आया और पूरे देश के मुसलमानों ने उसका सम्मान किया।
अब 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, उस समय इकबाल अंसारी जी कहाँ रहेंगे?
भैया आप अपने घर रहेंगे, वहाँ न्योता बढ़ रहा है, बहुत से लोग जो है बाहर से मेहमान आ रहे हैं, उनका भी स्वागत है।
आपको निमंत्रण मिला कि नहीं मिला?
नहीं, अभी तो हमको हमको नहीं मिला।
हाँ, आपकी जाने की इच्छा है उद्घाटन समारोह में?
भाई अगर न्योता मिला तो हम भी जाएंगे, हमें कोई एतराज़ नहीं। हम ऐसे भी तमाम मठ मंदिर में आए जाया करते हैं, तमाम साधु संतों के बीच में हमारा रहना है, आना जाना है, लोग साधुओं से तमाम ताल्लुकात हैं।
जो भी राम भक्त अयोध्या पहुंचेंगे उनके लिए इकबाल अंसारी जी क्या करने वाले हैं?
देखिए, अयोध्या जो है धार्मिक नगरी है, यहाँ तमाम जो है जो भी आता है वही जो है राम भक्त है, हनुमान जी का भक्त है, सरजू नदी का जो है यहाँ एक महत्व है, यहाँ सबके लिए स्वागत है।